अगर आप भी PF full and final withdraw करना चाहते हो तो ये वीडियो आपके लिए है। अगर आपने अपने जॉब से रिज़ाइन कर दिया है और आपको रिज़ाइन किए हुए साठ दिन के ऊपर हो गए हैं तो आप अपने PF का फुल एंड फाइनल विड्रॉ कर सकते हो और वो भी Pension के साथ। तो आज की वीडियो में हम यही देखेंगे कि आप कैसे अपने PF का फुल अमाउंट और Pension विड्रॉ कर सकते हो Interest के साथ और वो भी टैक्स फ्री। तो अब आपको epfo की वेबसाइट पे चले आना है। मैं आपको इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां पे क्लिक करके इस वेबसाइट पे आ सकते हो। अब आपको यहाँ अपना uan नंबर और पासवर्ड डाल लेना है। उसके बाद यहाँ कैप्चा डाल के आपको साइन इन कर लेना है। अब हमने यहाँ uan नंबर और पासवर्ड डाल लिया है। अब हम साइन इन पे क्लिक करेंगे। अब आपके सामने यहाँ login second factor authentication open हो जाएगा। आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, आपको ओटीपी यहाँ पे डाल लेना है। अब आपको यहाँ कैप्चा टाइप करना है। उसके बाद आपको यहाँ सबमिट पे क्लिक कर देना है। अब आपके सामने एक पॉपअप आएगा, आपको लेटर पे क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने आपका PF अकाउंट का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपका uan नंबर, नाम, डेट ऑफ बर्थ और जेंडर सब कुछ दिखाई देगा। PF full and final withdraw करने से पहले आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। आपको सबसे पहले अपना फुल केवाईसी कर लेना है और आपको यहाँ अपना डेट ऑफ एग्जिट मार्क कर लेना है। मतलब आपने जिस भी डेट को रिजाइन किया था आपको डेट यहाँ पे मेंशन कर लेना है। आपका यहाँ डेट ऑफ एग्जिट मेंशन होना जरूरी है, तभी आपका PF full and final withdraw हो पाएगा। तो केवाईसी चेक करने के लिए आपको यहाँ मैनेजर में चले जाना है। फिर उसके बाद आपको यहाँ केवाईसी पे क्लिक करना है। यहाँ आपको आपके केवाईसी का स्टेटस दिखाई देगा। यहाँ स्टेटस में आप देख सकते हो कि आपका केवाईसी अप्रूव हो चुका है। तो इसी तरीके से आपके PF अकाउंट में भी आपका केवाईसी दिखाई देगा। अब हम एक बार फिर से होम पे चले आएंगे। आप यहाँ प्रोफाइल इन्फॉर्मेशन पे क्लिक करके भी अपना केवाईसी सब चेक कर सकते हो। यहाँ आपका Aadhaar number, PAN card number, bank account number और मोबाइल नंबर सब कुछ डेटा यहाँ पे आपका रहेगा। अगर आपका केवाईसी नहीं हुआ होगा तो आपको एक बार केवाईसी के लिए अप्लाई कर लेना है और उसके बाद अड़तालीस से लेकर बहत्तर घंटे के अंदर आपका केवाईसी अप्रूव हो जाएगा। अब डेट ऑफ एग्जिट चेक करने के लिए आपको यहाँ मैनेज में चले आना है। उसके बाद आपको यहाँ नीचे मार्क एग्जिट पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपका डेट ऑफ एग्जिट दिखाई देगा। अगर आपका डेट ऑफ एग्जिट यहाँ मेंशन नहीं है तब आपको यहाँ खुद से मेंशन कर लेना है। नॉर्मली आपके एम्प्लॉयर के थ्रू यहाँ पे मेंशन हो जाता है। बहुत कम चांस है कि आपका यहाँ डेट ऑफ एग्जिट मेंशन नहीं रहेगा, क्योंकि जब आप रिजाइन डालते हो तो आपके एम्प्लॉयर के थ्रू ये ऑलरेडी मेंशन कर दिया जाता है। अब हम एक बार फिर से होम पेज पे चले आएंगे। अब PF full and final withdraw करने के लिए आपको यहाँ ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ फर्स्ट ऑप्शन क्लेम पे क्लिक करना है। अब आपके सामने ऑनलाइन क्लेम का पेज ओपन हो जाएगा। आप यहाँ नीचे देख सकते हो आपके PF अकाउंट में जो भी आपका डेट ऑफ एग्जिट मेंशन रहेगा वो आपको यहाँ शो करेगा। ऑनलाइन क्लेम अप्लाई करने के पहले आपको यहाँ अपना बैंक अकाउंट नंबर डाल लेना है। आपके PF से जो भी बैंक अकाउंट नंबर लिंक रहेगा आपको वही बैंक अकाउंट नंबर यहाँ पे डाल लेना है। अब अकाउंट नंबर डालने के बाद आपको यहाँ वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। यहाँ आपके सामने एक पॉपअप आएगा, आपको यहाँ यस कर देना है। यस करके आपको टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट कर लेना है।
उसके बाद आपको यहाँ प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम पे क्लिक करना है। अब आपके सामने PF विड्रॉ का पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको अपना डिटेल दिखाई देगा, मोबाइल नंबर, uan नंबर, आपका नाम, PAN number, date of joining, date of leaving और रीज़न ऑफ लिविंग सर्विस। अब उसके बाद आपको यहाँ I want to apply for का ऑप्शन दिखाई देगा। आपको यहाँ ड्रॉप डाउन पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको कई सारे ऑप्शन दिखाई देंगे। तो हमें यहाँ PF full and final withdraw करने के लिए दो फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। पहले हमको फॉर्म 90 फिलअप करना पड़ेगा, जिसमें आप अपना PF का पूरा अमाउंट विड्रॉ कर सकते हो, और उसके बाद Pension विड्रॉ करने के लिए आपको फॉर्म नंबर 10 से फिलअप करना पड़ेगा। तो ये दो फॉर्म आपको फिलअप करना पड़ेगा PF full and final withdraw करने के लिए। और हाँ, ये दो फॉर्म आप अपने जॉब से रिजाइन करने के बाद ही फिलअप कर सकते हो। और इसके अलावा अगर आप अपने जॉब पे हो और एडवांस में PF विड्रॉ करना चाहते हो तो आपको यहाँ फॉर्म नंबर 31 फिलअप करना है PF एडवांस के लिए। तो PF full and final withdraw करने के लिए हमें यहाँ दो फॉर्म फिलअप करना है, फॉर्म नंबर 19 और फॉर्म नंबर 10 सी। तो हम इसे वन बाय वन फिलअप करेंगे, आप एक साथ दो फॉर्म नहीं फिलअप कर सकते। तो सबसे पहले हम अपना PF का फुल अमाउंट विड्रॉ करेंगे। तो उसके लिए आपको यहाँ only PF withdraw form 19 पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ 15G form अपलोड करना है। अगर आपका PF अमाउंट 50,000 के ऊपर है तो, और आपका वर्किंग सर्विस 5 साल के नीचे है तो आपको यहाँ 15G form देना पड़ता है। अगर आप 15G form नहीं दोगे तो आपके PF अमाउंट से 10% टैक्स डिडक्ट हो जाएगा। ये गवर्नमेंट का रूल है, आपको यहाँ 15G form देना पड़ता है अगर आपका PF अमाउंट 50,000 के ऊपर है तो। मैं तो आपको यही बोलूँगा कि अगर आपका PF अमाउंट 50,000 के ऊपर है तो आप यहाँ 15G form दे देना। और 15G form कैसे डाउनलोड करना है और 15G form कैसे फिलअप करना है, इसके ऊपर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाई है। मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, आप वहां पे क्लिक करके इस वीडियो को देख सकते हो। और आपके 15G form के पीडीएफ का साइज एक एमबी या फिर उससे नीचे होना चाहिए। अगर एक एमबी से ऊपर रहेगा तो यहाँ पे अपलोड नहीं होगा। अब उसके बाद आपको यहाँ पे एम्प्लॉय एड्रेस दिखाई देगा। एम्प्लॉय एड्रेस में आपको अपना एड्रेस डाल लेना है। यहाँ इन दोनों बॉक्स में आपको अपना एड्रेस डाल लेना है जो आपके डॉक्यूमेंट पे रहेगा और जो एड्रेस आपके PF अकाउंट में रजिस्टर रहेगा आपको वही एड्रेस यहाँ पे डाल लेना है। अब उसके बाद आपको यहाँ पे अपना स्टेट चूज कर लेना है। आप यहाँ ड्रॉप डाउन पे क्लिक करके लिस्ट में से अपना स्टेट चूज कर सकते हो। अब उसके बाद आपको यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट चूज कर लेना है, यानी कि आपको अपना जिला चूज कर लेना है। यहाँ लिस्ट में से आपका जो भी डिस्ट्रिक्ट रहेगा आप यहाँ पे चूज कर सकते हो। अब उसके बाद आपको यहाँ पे अपना सिटी और पिन कोड टाइप कर लेना है। अब उसके बाद आपको यहाँ अपने चेकबुक या फिर पासबुक का एक फोटो कॉपी अपलोड कर लेना है। आपके चेकबुक या फिर पासबुक के फोटो का साइज 100 केबी या फिर 500 केबी के बीच में होना चाहिए। अगर 100 केबी के नीचे रहेगा तो यहाँ पे अपलोड नहीं होगा। अगर 500 केबी के ऊपर रहेगा तो यहाँ पे अपलोड नहीं होगा। आपके फोटो का साइज 100 केबी और 500 केबी के बीच में होना चाहिए। और उस पर आपका अकाउंट नंबर, कोड और आपका नाम ठीक से विजिबल होना चाहिए। अगर आपका नाम, अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड ठीक से विजिबल नहीं होगा तो आपके क्लेम को रिजेक्ट। अगर आपका नाम, अकाउंट नंबर और आईएफएससी कोड ठीक से विजिबल नहीं होगा तो आपका क्लेम ऑटोमेटिकली रिजेक्ट कर दिया जाएगा। तो आप यहाँ अच्छे से फ़ोटो खींच के या फिर स्कैन करके अपलोड करना। अपलोड करते टाइम आप यहाँ पे चेक कर सकते हो आपका डिटेल ठीक से विजिबल हो रहा है कि नहीं हो रहा है। अब उसके बाद आपको यहाँ कंसेंट वाले बॉक्स पे टिक कर लेना है। अब आपको यहाँ गेट आधार ओटीपी पे क्लिक करना है। अब आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा। जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड से लिंक रहेगा उस नंबर पे आपको ओटीपी आएगा। आपको ओटीपी यहाँ पे डाल देना है। ओटीपी डालने के बाद आपको यहाँ validate OTP and submit claim form पे क्लिक करना है। उसके बाद आपका PF अमाउंट विड्रॉ के लिए क्लेम फॉर्म सबमिट हो जाएगा। form 19 फिलअप करके आपका PF अमाउंट तो विड्रॉ हो जाएगा। अब Pension विड्रॉ करने के लिए हम फॉर्म नंबर टेन से फिलअप करेंगे। Pension विड्रॉ करने के लिए भी पूरा प्रोसीजर सेम रहेगा। अब आपको फिर से होम पेज पे चले आना है। यहाँ पे आपको ऑनलाइन सर्विसेज पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको क्लेम पे क्लिक करना है। अब आपको फिर से अपना अकाउंट नंबर डाल के यहाँ वेरीफाई पे क्लिक कर लेना है। अब फिर आपको प्रोसीड फॉर ऑनलाइन क्लेम पे क्लिक करना है। अब आपको यहाँ I want to apply for में फॉर्म नंबर टेन से चूज करना है। अब आपको फिर से यहाँ वन बाय वन अपना एड्रेस डाल लेना है। उसके बाद आपको सेम अपना चेकबुक या फिर पासबुक यहाँ पे अपलोड कर लेना है। अगर आपने इससे पहले अपना पासबुक अपलोड किया था तब आपको यहाँ एक बार फिर अपना पासबुक अपलोड कर लेना है। पासबुक फोटोकॉपी अपलोड करने के बाद आपको यहाँ फिर से कंसेंट वाले बॉक्स पे टिक करना है। उसके बाद आपको गेट आधार ओटीपी पे क्लिक कर लेना है। फिर सेम आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा, आपको ओटीपी यहाँ पे डाल लेना है। ओटीपी डालने के बाद आपको यहाँ सबमिट क्लेम फॉर्म पे क्लिक कर लेना है। Pension विड्रॉ करने के लिए भी क्लेम फॉर्म सबमिट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप अपना PF full and final withdraw करने के लिए अप्लाई कर सकते हो। तो आइए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि कितने दिन में आपका PF अमाउंट आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र हो जाता है। तो चलिए अब मैं आपको दिखाता हूँ कि हमारा क्लेम कितने दिन में सेटल हुआ। आप यहाँ देख सकते हो हमने 2 फरवरी 2024 को PF फुल सेटलमेंट के लिए अप्लाई किया था और सेम डे 2 फरवरी 2024 को Pension के लिए भी अप्लाई किया था। और उसके बाद आप यहाँ देख सकते हो 19 फरवरी 2024 को हमारा PF का फुल अमाउंट सेटल हो गया और हमारे अकाउंट में आ गया। और उसी के दो दिन बाद 21 फरवरी 2024 को हमारा Pension अमाउंट सेटलमेंट हो गया और हमारे बैंक अकाउंट में आ गया। कभी कभी ये दोनों अमाउंट सेम डे पे सेटल होते हैं, लेकिन कभी कभी ये दोनों अमाउंट अलग अलग भी सेटल होते हैं। एक अमाउंट अगर जल्दी आ जाए तो घबराना मत, कुछ ही दिन बाद दूसरा अमाउंट भी आपके बैंक अकाउंट में आ जाएगा। तो ये था PF amount full and final withdraw करने का एकदम सिंपल और ईजी तरीका। आपका PF अमाउंट तीन हफ्ते के अंदर ही सेटलमेंट हो जाएगा।